Lucknow के बीबीए यूनिवर्सिटी में छात्रों का स्कॉलरशिप रोक दिया जाता है, उनको एग्जाम नहीं देने दिया जाता है। सोचिए, मौलाना अब्दुल कलाम फेलोशिप था, वो बंद कर दिया गया है। लगातार कोशिश हो रही कि एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी के छात्रों को पढ़ने लिखने न दिया जाए। वहीं खबर गोरखपुर से आई है, 71 असिस्टेंट प्रोफेसर्स की भर्ती हुई, जिसमें 45 ठाकुर, 17 ब्राह्मण, 3 जायसवाल और 6 में 6 जो शेष जो 6 बचे उसमें एससी एसटी ओबीसी शामिल हैं। नमस्कार, मैं shambhu kumar singh और आप देख रहे हैं nationaldastak. आप टीवी देखिए, अखबार देखिए, आपको भगवा रंग भी दिख सकता है, तमाम खबरें दिख सकती है, भारत पाकिस्तान चाइना दिख सकता है, लेकिन वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है वो नहीं दिखेगा। आप सोचिए किस तरह से इस देश में आरक्षण की धज्जियां उड़ रही है। 71 भर्ती में 45 ठाकुर हैं, 17 ब्राह्मण और 3 जायसवाल हैं और बाकी 6 में तमाम एससी एसटी ओबीसी हैं। लेकिन आपको क्या मतलब है? इस देश में ओबीसी को नौकरी चाहिए नहीं, इस देश में किसान जातियों को नौकरी चाहिए नहीं, इस देश में जाट, गुर्जर, पटेल, मराठा को नौकरी नहीं चाहिए। फिलहाल उनको हिंदू राष्ट्र चाहिए, फिलहाल उनको शाहरुख खान को देश से भगाना है, फिलहाल उनको देखना है कि दीपिका पादुकोण क्या खा रही है, क्या बोल रही है, और टीवी अखबार के हाँ में हाँ मिलाना है। सोचिए, मैंने कल भी आपको कहा था, इस देश में एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी हो, जाट, गुर्जर, पटेल, मराठा हो, किसान जाति हो, यहां तक कि ठाकुर हो, जो सेना की नौकरी करते हैं, जो जवान है, जो देश की सुरक्षा करते, रक्षा करते हैं, वो भी अगर अग्निवीर के खिलाफ बोलेंगे तो उन पर भी डंडा चटकेगा। तो आप तभी तक हिंदू हैं जब तक आप रोजगार नहीं मांग रहे हैं, जब तक आप बढ़ती महंगाई की बात नहीं कर रहे हैं, जब तक आप नौकरी नहीं मांग रहे हैं। जैसे ही आप ये सब मांगने लगेंगे आप देशद्रोही हो जाएंगे। आपको सरकार के हाँ में हाँ मिलाना है, आपको सरकार से सवाल नहीं पूछना है। सोचिए, आपको देश की सुरक्षा पर सवाल नहीं पूछना है, आपको चीनी घुसपैठ पर सवाल नहीं पूछना है। मुझे समझ नहीं आता है कि चीन अगर घुसपैठ कर रहा है तो सरकार से सवाल पूछने पर सेना का अपमान कैसे है। हमारे 20 जवान शहीद हो गए, उस पर सरकार से सवाल पूछने पर सेना का अपमान कैसे है। भारत, आप बताइए, अगर सेना का अपमान है तो नेहरू जी 1962 में रोए, भारत की सेना ने अदम्य साहस से लड़ाई लड़ी, संसाधन नहीं था, नेहरू की आलोचना हुई। क्या आपने फैक्ट्रियां तो डाली लेकिन आर्म्स की फैक्ट्रियां नहीं डाली, तो उनकी आलोचना हुई, तो वो तो सेना की आलोचना नहीं थी। लेकिन आज के समय में जब सब कुछ है भारत के पास, संसाधन है, मजबूती है, तब सरकार से सवाल पूछना सेना का अपमान कैसे है साहब? तो ये एक परसेप्शन बना दिया गया, सरकार से सवाल पूछना सेना से सवाल पूछना है। वही एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी के लोगों को बता दूं कि अगर आप नौकरी मांगेंगे, रिजर्वेशन मांगेंगे, बढ़ती महंगाई के खिलाफ बोलेंगे, तब आपकी जाति पूछी जाएगी, तब आप राष्ट्रद्रोही घोषित कर दिए जाएंगे। और यही नहीं, भले आप कट्टर हिंदू हो, किसान जाति हो, जाट, पटेल, मराठा, गुर्जर हो, आपको जज नहीं बनना है, डॉक्टर इंजीनियर नहीं बनना है, प्रोफेसर नहीं बनना है। सोचिए, मध्य प्रदेश में 27% रिजर्वेशन लागू किया गया था, लेकिन उसको भी कोर्ट से निरस्त करवा दिया गया। इकोनॉमिक वीकर सेक्शन का आरक्षण मिल गया 10%, कोर्ट ने हरी झंडी दे दी, 50% का कैप टूट गया, लेकिन ओबीसी को नहीं मिलेगा। जबकि तमाम लोग संसद में आरजेडी से लेकर राजभर, जो ओम प्रकाश राजभर के जो पुत्र है, वो सब कह रहे हैं कि 52% रिजर्वेशन हो ओबीसी का। लेकिन आपको क्या है, आपको तो नौकरी चाहिए नहीं, आपको तो डॉक्टर इंजीनियर प्रोफेसर बनना नहीं है। हाँ, आप मजदूर बने रहेंगे, ठेला चलाएंगे, रिक्शा चलाएंगे, सब्जी बेचेंगे, तब तक आप बहुत बढ़िया हिंदू हैं। जब आप हक अधिकार की बात करेंगे तो आप जातिवादी हैं। अनुसूचित जनजाति बने 4341 सवर्णों की खोज। सोचिए, 4341 जनरल कैटेगरी के लोग, सवर्ण लोग, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन वालों ने ट्राइबल बन के अनुसूचित, माफ कीजिएगा, शेड्यूल कास्ट बन के नौकरी कर ली। अब इनकी खोज हो रही है। तो सोचिए किनके लिए नौकरी प्यारी है और किनके लिए धर्म प्यारा है। तो मैं बार बार कह रहा हूं कि सोशल मीडिया पर ये सारी खबरें चल रही है। सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। हम लोग की कोशिश है कि आपको दिखाया जाए। सोचिए, एससी रसोइयों के हाथे से डीएम खाना बना था, उसको फेंकवा दिया गया, एडीएम फिकवाया, विद्यालय में हंगामा। तो ये इस तरह के जातिवाद चल रहे हैं, लगातार जातिवाद चल रहे हैं। और मैं आपको बता रहा हूं कि एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी के लोगों को अपने हक अधिकार की बात करनी चाहिए। अगर आप नहीं करेंगे तो आपके हक अधिकार खत्म हो रहे हैं। ना आप ब्यूरोक्रेट्स हैं, ना जज हैं, ना पत्रकार हैं, ना बिजनेसमैन हैं, हम सब सिर्फ मजदूर हैं। हमें सड़क बनाना है, कॉन्ट्रैक्टर कोई और होगा, ठेकेदार कोई और होगा। हमें मछली पकड़नी है, तालाब का मालिक कोई और होगा। हमें हल जोतना है, सब्जी उगानी है, छोटे मोटे खेती करके हमें गुजारा करना है। हमें भैंस पालना है, गाय पालना है। भारत माता की जय भी हम करते हैं, हम कट्टर हिंदू भी हैं। बस हमें अपनी ज़िंदगी बेहतर नहीं करनी है। जो क्रीमी नौकरी है, जो मलाईदार नौकरी है, जो पावर सेंटर्स है, media, judiciary, college, university, bureaucracy, वहाँ नहीं जाना है। आप लोग तय कीजिए कि आप लोग अपने अधिकार चाहते हैं या नहीं चाहते हैं। और अगर चाहते हैं तो ये कैसे हो जाता है कि 71 असिस्टेंट प्रोफेसर की नौकरी 1.5 लाख रुपए सैलरी होती है, आपके बच्चों के लिए 5,000 की नौकरी मुनासिब नहीं दिया जा रहा है। इस देश की बहुसंख्यक आबादी को गरीबी के गर्त में धकेला जा रहा है। कोई नहीं बताएगा मेरे अलावा। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया दीजिए कि आप लोग के लिए क्या जरूरी है।
इस देश में SC, ST, OBC, minority और किसान जातियों के साथ लगातार अनदेखी हो रही है। उनके बच्चों को मजदूर बनाया जा रहा है और वो मजदूर बनेंगे अगर उनके पास एजुकेशन नहीं होगा। इसलिए कॉलेज यूनिवर्सिटी बंद किया जा रहा है। लखनऊ में बाबा साहेब अम्बेडकर यूनिवर्सिटी में स्कॉलरशिप बंद किया जा रहा है। तो लगातार स्कॉलरशिप बंद हो रहे हैं, लगातार सरकारी स्कूल बंद हो रहे हैं, लगातार सरकारी कॉलेज में ताला लटक रहा है, आपके बच्चों को एग्जाम नहीं देने दिया जा रहा है जो वहाँ पहुँच जा रहे हैं। तो सोचिए, ये है देश की हालत और इस पर कोई बात नहीं करेगा। अगर आज आप बात नहीं करेंगे तो आपके आने वाली नस्लें जो हैं वो मजदूर, लाचार, बेबस और गूंगी पैदा होंगी या पैदा होने के बाद बन जाएंगे। अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
nationaldastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो nationaldastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। nationaldastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।